ग्राम पंचायत भोपजी का बास सरपंच श्रीमती मगनी देवी बोले, बिजली पानी की व्यवस्था, सड़कों का विस्तार करते हुए पंचायत का करेंगे हर वंचित विकास पूर्ण। नागौर जिले की मौलासर पंचायत समिति की ग्राम पंचायत भोपजी का वास की वर्तमान सरपंच श्रीमती मगनी देवी व उनके प्रतिनिधि दयाल राम ने RPD NEWS खास मुलाकात में वार्ता के दौरान बताया कि पंचायत के वंचित विकास जैसे अधिक से अधिक सड़कों का विस्तार, पेयजल की उचित व्यवस्था करवाना, शिक्षा को बढ़ावा देना आदि मुद्दों को प्राथमिकता देते हुए पंचायत को विकास की ओर अग्रसर किया जाएगा। आइए सुनते हैं RPD NEWS खास मुलाकात के दौरान हुई वार्ता को।
RPD NEWS से किशन सोलंकी। हम अभी पहुंचे हैं ग्राम पंचायत भोपजी का बास, जिनके नवनिर्वाचित सरपंच है श्रीमती मगनी देवी और उनके जो प्रतिनिधि है जो हमारे साथ है दयाल राम जी, उनसे रूबरू होते हैं और मिलते हैं, बातचीत करते हैं कि उन्होंने अपनी धर्मपत्नी को चुनाव मैदान में उतारा था, जनता ने अच्छे वोटों से उनकी लीड बनाई और इस सरपंच पद पे बैठाया है। तो ग्राम पंचायत की ऐसी क्या मुख्य समस्या थी जिनको लेके वो चुनाव मैदान में? सरपंच साहब नमस्कार।
नमस्कार साहब।
सरपंच साहब, आपने अपनी पत्नी को चुनाव मैदान में उतारा और जनता ने अच्छे वोटों से आपका मान सम्मान रखा और इस पद पर बैठाया है। तो ग्राम पंचायत में ऐसी मेजर क्या समस्या लगी आपको जिसका आप निवारण करवाना चाहते हैं?
समस्या यही साहब के गांव के अंदर काम नहीं हुआ कभी सत्तर साल से, इसीलिए पहले 2010 में मैंने चुनाव लड़ा, उसी टाइम 35 वोटों से मैंने हार गए थे।
जी। जी। जी।
अब की मेरा मन टूट गया था कि राजनीति में नहीं आना चाहिए, लेकिन हमारे गांव वालों ने लास्ट टाइम के अंदर चुनाव के टाइम जोरेबादी मैंने कहा कि आपको चुनाव लड़ना पड़ेगा।
जी। बिल्कुल। जी।
मैंने कहा चुनाव मैं नहीं लड़ूंगा साहब, हमने कोई गांव वालों को आप खड़ा कर दो, हम उनके साथ हैं।
जी। बिल्कुल बिल्कुल।
फिर गांव वालों ने वापस से चुप हो गए।
जी।
फिर गांव वालों ने पांच चार बच्चों को कहा था तो उन्होंने मना कर दिया, किसी ने किसी ने चुनाव लड़े योग्य नहीं थे।
जी।
मैंने वहाँ से हमारे जाव में खेत में कुएं, उसी हम खेत के कुएं पर गए चले गए थे कि अपन को ये माला पहनाएंगे खड़ा करेंगे।
जी। बिल्कुल बिल्कुल।
ये मेरा मन नहीं था साहब।
जी। तो ऐसी मेजर समस्या क्या लगी आपको ग्राम पंचायत की जिसको आप सफल करवाना चाहते हैं?
ये ऐसा हमारे नहीं तो सड़कें हैं चारों मेरे गांव की किसी ने, जो मैंने दो सड़कें वहाँ चला दी ले गए डाणी में, और दो ग्रेवल हमारे यहाँ चल रही हैं, दो की मैंने लाए हुए हैं, और ग्राम पंचायत आरटीओ सेंटर का काम चल रहा है, और जो को औधों का काम चल रहा है, और ब्लॉक भी मैंने लगवाए हैं, गुआड़ में लगाए हैं और भी कहीं लगाए हैं, जीएलआर भी बनाए हैं।
जी। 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 जी जी। जी जी।
और हमारी इच्छा है कि चार साल में जनता की सेवा भी करनी और अपने कोई पैसे ऐसे कमाने के लिए मेरी कोई इच्छा नहीं है साहब, मेरी सेवा करने की इच्छा है।
जी जी। जी।
और ये कोरोना से मैंने डिस्टर्ब हो गए बारह महीना पहले तो जो नई ग्राम पंचायत थी तो ऑलरेडी जोड़ी में हम लग गया बारह महीना तो वो कर, उसके बाद में कोरोना आ गया।
जी जी। बिल्कुल। जी।
हमें काम नहीं कर पाया।
जी।
अब मेरी इच्छा है कि हाल ढाई तीन साल पड़े लेकिन हम काम करा देंगे।
जी जी। बहुत ही अच्छा। कि तो सरपंच साहब बात करते हैं अपने पंचायती राजी की तो इसके अंदर क्या है कि जो टेंडर प्रक्रिया है वो बताइए सही है या गलत है? क्योंकि आपके जो साथी हम उनसे मिले हैं जनप्रतिनिधियों से तो उन्होंने बताया इसका विरोध किया है सभी ने। तो आप बताइए ये गलत है पंचायत के लिए टेंडर प्रक्रिया या सही है?
देखो पंचायत प्रक्रिया तो ये है साहब कि आदमी सही मिल जाता है तो काम हो जाता है और ठेकेदार सही नहीं मिलता तो काम नहीं होता है।
बिल्कुल बिल्कुल। जी जी।
और है तो ये ठेकेदारों का मामला सरकार ने ऐसे डाल दिया सरपंचों को तो कुछ है तो हाथ में तो कुछ नहीं है।
जी जी। जी जी।
हाँ।
बहुत ही अच्छा है जैसे सरपंच साहब ने बताया कि टेंडर प्रक्रिया है जो मान लो ग्राम पंचायत स्तर पे होना चाहिए कि जो सरपंच प्रतिनिधि करवा सके काम। और ये टेंडर प्रक्रिया है जो गलत है क्योंकि इसकी वजह से विकास में बाधा आ रही है और काम सुचारू रूप से जो अपन चाहते हैं वो काम नहीं हो रहा है। तो ये थी हमारी खास मुलाकात दयाल राम जी से जो प्रतिनिधि के रूप में भोपजी का बास ग्राम पंचायत से। तो RPD NEWS के अंदर जो आपने हमें समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद साहब आपका।